बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Dear parents, teachers and students, अस्सलाम वालेकुम। आज हम SNC English grade 1 का यूनिट नंबर 5 पढ़ेंगे, जो कि एक पोइम है sharing is caring. Page number 43। Getting started. Look at the picture, तस्वीर को देखें। What is happening, क्या हो रहा है। The people are taking care of each other, लोग एक दूसरे का ख्याल रख रहे हैं। When we live together, जब हम इकट्ठा रहते हैं। We help each other and share our things, हम एक दूसरे की मदद करते हैं और अपनी चीज़ें शेयर करते हैं। We need to be kind to each other and forgive each other's mistakes, हमें एक दूसरे की गलतियों को माफ़ कर देने वाले और रहम दिल होना चाहिए। Let's talk. How do you care for your family and friends? आप अपने ख़ानदान और दोस्तों का ख्याल किस तरह रख सकते हैं? तो इसका आंसर है we can take care for our family and friends by help them in their daily routine work. हम अपने दोस्तों और ख़ानदान का ख्याल उनकी रोज़मर्रा की काम में उनकी मदद रख करके कर सकते हैं। Would you like to help someone in need? Why? क्या आप ज़रूरत के वक्त दूसरों की मदद करना पसंद करेंगे? क्यों? यस, जी हाँ, because it is a good deed, क्योंकि ये एक अच्छा काम है। And I want to be a good boy or girl, और मैं एक अच्छा लड़का या लड़की बनना चाहता हूँ। क्वेश्चन नंबर 3 है, have you ever given your favourite toy to one of your friend? Why? क्या आपने कभी अपना पसंदीदा खिलौना अपने किसी दोस्त को दिया है? क्यों? Yes, I give my toy car to one of my friend. मैंने अपनी खिलौना कार अपने एक दोस्त को दी थी। Because, क्योंकि he belongs to a poor family, उसका ताल्लुक एक गरीब ख़ानदान से है। एंड आई लव हिम या हर, और मैं उसे पसंद करता हूँ। इसके बाद है page number 44, let others share. Pre reading. Look at the given picture and tell what the poem is about. दी गई तस्वीर को देखें और बताएं कि ये नज़म किस बारे में है।
This poem is about caring and sharing. ये नज़म एक दूसरे का ख्याल रखने और चीज़ों को बांटने के बारे में है। नेक्स्ट है Do you share your things with your siblings? क्या आप अपनी चीज़ें अपने छोटे बहन भाइयों को देना पसंद करेंगे? Yes, I share my things with my siblings. While reading, do you share your things with your classmates? क्या आप अपनी चीज़ें अपने क्लासमेट्स यानी अपने क्लास के साथियों को देना पसंद करेंगे? जी हाँ, Yes, I want to share my things with my classmates. Let others share your toys, my son. जैसा कि हम तस्वीर में देखते हैं, माँ अपने बेटे से कहती है, मेरे बेटे अपनी चीज़ें दूसरों के साथ बांटने वाले बनो। Do not insist on all the fun. हर वक्त खेल कूद में लगे रहने वाले ना बनो। फॉर क्योंकि if you don't, it's certain that you will grow to be an adult brat. अगर आप ऐसा नहीं करोगे तो आप यकीनन बड़े होकर एक बुरी आदत रखने वाले बच्चे बन जाओगे। Post reading. How many rhyming words are there in the poem? नज़म में कितने रिहाइमिंग वर्ड्स इस्तेमाल हुए हैं? आपको पता है कि रिहाइमिंग वर्ड्स क्या होते हैं? जिनकी एंडिंग साउंड्स एक जैसी होती हैं उन्हें हम राइमिंग वर्ड्स कहते हैं। जैसे यहाँ पे है सन, फन, दैट, ब्रेड, ये चार राइमिंग वर्ड्स इस्तेमाल हुए। यहाँ पे हमने फोर लिखना है। Have you ever shared your stuff with anyone? क्या आप अपनी चीज़ें कभी किसी दूसरे के साथ शेयर करते हैं? Yes, I share my pencils, razors and colours with my class fellows. तो स्टूडेंट्स, यहाँ पे आज का लेसन ख़त्म होता है। नेक्स्ट लेसन में हम इसकी एक्सरसाइज करेंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।